नमस्कार जी, मैं मंजू। Mug के साइज़ का pot दस रुपए का जो गली मोहल्ले में बिकने आते हैं तो क्या इतने सारे deron flowers उसमें कभी खिले हुए देखे हैं? तो kuch din pehle maine video number one thousand four hundred डाला था तो उसमें मैंने Amaryllis lily में खाद बनाना सिखाया था। तो ये सब जो कमाल है, organic mitti का ही कमाल है। organic mitti में बहुत ही बढ़िया अच्छे रिजल्ट्स रहते हैं और आज तक मैंने केमिकल fertilizer का कभी भी अपने Garden में इस्तेमाल नहीं किया। तो ये देखिए deron flowers आ रहे हैं और जैसे कि मैं पहले ही वीडियो नंबर जो 1400 में मैं पहले ही पूरी जानकारी दे चुकी हूँ। तीन साल पहले मैंने इस छोटे सी जो ये बास्केट बच्चे लोग खेलते हैं, ये Mug के साइज़ की, ये देख रहे हैं। तो इसमें मैंने तीन साल पहले एक क्रॉस कट करके एक Bulb जो healthy Bulb लगाया था और उससे इतने सारे जो दो साल में Bulb तैयार हो गए और लास्ट ईयर मैंने कुछ तो ट्रांसप्लांट किए और इस बकेट में फिर एक जो है ये जो फूल, ये जो देख रहे हैं, ये जो स्टाउट स्टेम्स होती हैं, ये मोटी और छोटी, तो इन पे एक स्टेम पे छः से लेके ज़्यादा भी फूल आ सकते हैं। तो अभी तो ये खिलना स्टार्ट हुए हैं। तो ये मेरे इस छोटे से जो Mug का बाथरूम का Mug होता है ना, जो उस साइज़ के pot में ये आठ निकली हैं। तो आठ आप गिनती कर लीजिए, एक, दो, ये तीन, चार, पाँच, छः और ये सात और ये आठ। और एक में इसमें अभी धीरे धीरे फूल निकलते हैं, जैसे पहले खिल गए, फिर ये ये फ्लावर बड्स इसमें बनते रहते हैं एक गुच्छे में। तो इसमें ये देखिए पाँच, एक, दो, ये तीन और ये फूल चार और ये बड इसमें ये आ रहा है। पता नहीं मैं दिखा पा रही हूँ इतनी धूप में, तो इतने सारे deron फूल अभी खिलने वाले हैं इसमें छोटे से pot में। तो ये सब organic mitti का कमाल है। पाँच साल पहले जब मैंने अपना चैनल बनाया था तो मैंने उस टाइम ही ये सबसे शेयर किया था। तो आप सब जब पूछते थे तब के सब्सक्राइबर पता नहीं, मुझे नहीं पता कि अब वो गायब हो गए होंगे, अब तो नए नए हैं, उनको नहीं मालूम होगा। तो आ, कि Garden में जो हमारे पत्ते होते हैं, पत्तों की खाद बहुत बढ़िया होती है। तो मैं जंगल में जो चीज़ काम करती है, मैं भी अपने Garden में उसी चीज़ का ज़्यादा इस्तेमाल करती हूँ। तो जंगल में कौन खाद वगैरह देता है, वो सब पत्ते जो हैं पुराने पेड़, उनकी लाइफ हो जाती है, सड़ गल के वो खूब सारे जो नीचे बैठ जाते हैं, खाद बनाते हैं, बाकी प्लांट्स को वही खाद मिलती है, मॉइस्चर भी उनसे मिलता है और बारिशें भी रोज़ नहीं होती और जंगल हरे भरे रहते हैं। तो यही सब चीज़ सोच के मैं अपने Garden में काम करती हूँ और मल्चिंग भी मैं खूब करती हूँ पुरानी पत्तियों की। तो ये देखिए इतने कमाल के फूल अभी आने वाले हैं और ये सब इसी चीज़ का कमाल है। और मैं अपने Garden में जो बस गोबर की खाद, बर्मी कंपोस्ट और जो घर के बने लिक्विड फर्टिलाइज़र जो होते हैं और Garden के जितने भी पत्ते होते हैं, किचन वेस्ट की खाद बनाती हूँ और लिक्विड फर्टिलाइज़र मैंने खूब सारे बताए हुए हैं आपको किस तरह से बनाने हैं, तो वही करती हूँ। तो इस छोटी सी जो ये बकेट है, दस रुपये वाली बकेट Mug size की, तो इसे मैंने वहाँ पे छत पे ही बिल्कुल दीवार के पास रखा है और बड़े प्लांट के साथ रखा है। तो इसमें सुबह की जो है चार पाँच घंटा की धूप आ जाती है। तो जो पिछली बारी मैंने ट्रांसप्लांट किए थे तो उनमें भी खूब फूल आ रहे हैं, पर आज मैं सिर्फ इन्हीं को ही इंजॉय करना चाहती हूँ। उनको मैं फिर किसी दिन शेयर करूँगी, दिखाऊँगी, उन पर भी खूब फूल आ रहे हैं। तो ये जो एक ही Bulb से मैंने कट करके ढेरों जो Bulb तैयार किए, तो तीन साल पहले VIDEO number 599 वो आप मेरा देख सकते हैं, उसमें मैंने वो Bulb दिखाया हुआ है। एक हफ्ते के अंदर न्यू न्यू उसमें ग्रोथ होना स्टार्ट होगी। और फिर इसी बकेट में मैंने कोई ढाई सौ ग्राम मिट्टी भी नहीं होगी मेरे Garden की organic mitti में, वही Bulb मैंने उसमें रख दिया और ऊपर से ढका नहीं। फिर न्यू ग्रोथ जब अच्छे से होने लगी फिर उसको मिट्टी से ऊपर ढक दिया। और ये देखिए कमाल, पिछले साल भी इसमें दो साल के बाद जब इसमें से Bulb निकाल के मैंने अलग किए तो इसमें सिर्फ एक ही पौधा उस पर फूल आए और इस बारी तो देखिए कमाल ही हो गया है। तो क्योंकि बहुत ज़्यादा घने Bulb हों तो तब भी फूल फिर नहीं आते हैं, क्योंकि खुराक नहीं पौधे को मिल पाती है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि हम सोचें कि हमारे पास बहुत ही बड़े-बड़े अच्छे-अच्छे pot हों उन्हीं में लगता है। <laughs> और ये जो ये बकेट है ना, ये भी खूब चल रही है। मैंने सोचा नहीं था ये भी चलेगी, अभी भी उतनी अच्छी है क्योंकि इसको मैंने पूरा दिन की धूप में नहीं रखा है, तो इसलिए ये अच्छे से चल रही है। तो कितने कमाल के ये फूल हैं। तो इस तरह से आप छोटे से pot में भी लगा सकते हैं। एक हेल्दी Bulb है तो आप उसे मेरे तरीके से कट करके खूब सारे उसके प्लांट्स बना सकते हैं। तो मैंने तीन गमले तैयार किए हैं।
वो भी किसी दिन शेयर करूँगी तो उसी का कमाल है। तो VIDEO number 1400 ज़रूर देख लें मेरा, उसमें मैंने खाद वगैरह भी बताई हुई है और इसमें भी वो खाद मैंने डाली है जो मैंने बताई थी। और बीच बीच में मैं इनमें लिक्विड फर्टिलाइज़र अपने Garden का देती रही, जैसे चुकंदर हुआ, संतरे के छिलके हुए, प्याज के छिलके, उनको दो चार दिन भिगो के फिर उसमें थोड़ा सा पानी मिला के अपने प्लांट्स में देना पसंद करती हूँ। लस्सी का पानी हुआ, बटर मिल्क वाला, वो पानी देना पसंद करती हूँ। वो सब वीडियोज़ जो देखना चाहते हैं ना, मिल जाएंगे आप। Liquid fertilizer dot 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 ManjuHandaOrganicGardening लिखें तो वो लिक्विड फर्टिलाइज़र के वीडियोज़ आ जाएंगे। तो ये सब आप कर सकते हैं। तो मेरा मन ही नहीं कर रहा कि <laughs> मैं फूलों से नज़र हटाऊं। सारी तरफ ये ऐसे खिल रहे हैं, पूरे ऐसे भरे हुए हैं फूल, सब के सब ऐसे इतने भर रहे हैं। जब पूरे खिलेंगे तो मेरा ख्याल है पचास से भी ज़्यादा, आठ जो इसमें जो इसकी स्टेम निकली हैं तो एक गुच्छे में छः से लेके थोड़े ज़्यादा निकलते हैं फूल। तो अगर छः भी रखें तो मल्टीप्लाई आठ से छः को कर ले तो कितने सारे फूल आएंगे इन पे। अगर पांच भी आते हैं तो भी बहुत ज़्यादा फूल आने वाले हैं। मज़ा आ गया, मन खुश हो गया। ये तो अभी शुरुआत भर है। तो ये देखिए, ये छोटी सी बकेट में कभी आपने इतने flowers dekhe hain। तो इसी के साथ अब मैं रखती हूँ। नमस्ते जी, शुक्रिया। और धूप उसे इतनी ही लगवानी है, चार पाँच घंटे की धूप, छोटा pot है तो।